वाड़ी शहर में काफी भंगार व्यापार है। निवासी क्षेत्र में बड़े बड़े भंगार व्यापार के गोदाम होने से गंदगी छाई रहती है। निवासी क्षेत्र में बड़े पैमाने पर व्यापारी गाड़ियों का यातायात होता है। भंगार व्यापारी के कारण आज की स्थिति में शहर में चोरियां बढ़ती दिखाई दे रही है। शहर भर में भंगार का व्यापार भी बढ़ चुका है।
साथ ही भंगार व्यापार के दालने में कार्य करने वाले असामाजिक तत्वों को सक्रिय कर रहे हैं। दिन ब दिन शहर में भंगार व्यापार का साम्राज्य बढ़ता जा रहा है। पुलिस सिर्फ भंगार व्यापार के मलबे से मलाई खाने पर ध्यान दे रही है। व्यापारियों के लिए कबाड़ कोई महत्वपूर्ण व्यवसाय नहीं है, लेकिन वहां से चोरी का सामान चुराना और बेचना एक महत्वपूर्ण व्यवसाय है। इसलिए कबाड़ का कारोबार तेजी से बढ़ रहा है और देखा जा रहा है कि व्यापारी चोरी करके अपना साम्राज्य स्थापित करने में सफल हो रहे हैं। इसके पीछे पुलिस की बड़ी भूमिका है। चोरी की सूचना पुलिस को मिलते ही पुलिस कबाड़ व्यवसाय के संपर्क में आती है। चोर और फेरी वाले इलाके से चोरी कर सामान कबाड़ी के पास पहुंचा देते हैं। स्क्रैप डीलर चोरी का सामान बड़े सप्लायर को बेच देता है। जिसका सामान चोरी होता है वो पुलिस को रिपोर्ट करता है। शिकायत के बाद पुलिस जांच शुरू करती है। आगे की जांच स्क्रैप डीलर को आरोपी बनाती है। स्क्रैप डीलर डर के मारे पुलिस को लाखों रुपए दे देती है। पुलिस अपना काम बेपरवाही से करती है। शहर की कबाड़ की दुकानों के माप में सेटिंग है, ऐसा नजर आ रहा है। स्क्रैप कारोबारी ना सिर्फ चोरी करता है बल्कि उसका वजन मीटर भी सेट है। पुलिस जानती है कि कबाड़ का सौदागर चोरी का माल खरीद कर ऊंचे दामों पर बेचता है और पुलिस कबाड़ के सौदागर से पैसे वसूल करती है। कबाड़ व्यवसाय के कारण नागरिकों को अनेक समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है। कबाड़ कारोबारी निवासी इलाकों में अपने बड़े बड़े गोदाम बना रहे हैं। गोदाम में हर किस्म का माल रखा जाता है। अलग अलग तरीके से स्क्रैप हुई दवाई या केमिकल, ऑयल, जंग लगी सामान आदि रखते हैं। कुछ शीशियों में एक्सपायर्ड केमिकल, दवाइयाँ आदि होती है। वे वातावरण में बहुत दुर्गंध फैलाते हैं और अस्वास्थ्यकर स्थिति पैदा करते हैं। स्थानीय स्वास्थ्य प्रशासन की भी इस ओर अनदेखी नजर आ रही है। INBCN के लिए वाड़ी से सौरभ पाटिल की रिपोर्ट।